नमस्कार, स्वागत है आपका the news पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के फैसले ने न सिर्फ आरजेडी नेता और साथ ही india alliance के नेताओं को परेशान किया है, बल्कि इससे इन india alliance में शामिल राजनीतिक दलों के एजेंडे पर काम करने वाले कुछ पत्रकार भी बौखलाए हुए हैं। और इन्हीं में सबसे बड़ा नाम है बिहार से ही ताल्लुक रखने वाले पत्रकार Ravish Kumar का। जी हां, Ravish Kumar BJP से कितनी नफरत करते हैं ये हमने कई मौकों पर देखा है। Modi सरकार के खिलाफ हर रोज वो जहर उगलते हैं वीडियो बनाकर, ये भी हमने उनके यूट्यूब चैनल पर देखा है। लेकिन अब जब बिहार में मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने आरजेडी से नाता तोड़कर BJP के साथ गठबंधन करके वहां की सत्ता पर वो काबिज हो गए हैं, तो Nitish Kumar पर बौखलाहट दिखाने के बजाय Ravish Kumar ने BJP को घेरा है। और सिर्फ BJP ही नहीं बल्कि भगवान प्रभु राम पर भी वो निशाना साध रहे हैं। जी हां, Ravish Kumar ने एक वीडियो बनाया है और वीडियो में उन्होंने ये लिखा है कि बिहार में आ गए जय श्री राम और पलटू राम। इस तरीके से Nitish उस वीडियो में कह रहे हैं कि बिहार में नई सरकार बन गई है, जय श्री राम का नारा लगाने वालों ने जिन्हें पलटू राम कहा, आज उन्हें सत्ता के लिए अपना राम बना लिया। बाईस जनवरी से नारे लग रहे थे राम आए हैं, लेकिन तेईस जनवरी से दूसरा नारा बजने लगा, पलटू राम आए हैं। भारत की राजनीति में राम पहले भी आ चुके हैं, आया राम गया राम, इस तरीके से भारत की राजनीति रही है। कुछ इस तरह की बातें Ravish Kumar इस वीडियो में कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही Ravish Kumar ने ये वीडियो बनाया और जाहिर तौर पर उन्होंने इस वीडियो में भगवान राम पर जिस तरीके से आ, हमला बोला है, उसको लेकर अब जो पत्रकार हैं अशोक श्रीवास्तव, उन्होंने Ravish Kumar को आईना दिखाने का काम किया है। उन्होंने Ravish Kumar को जवाब देते हुए पोस्ट लिखा और उसमें लिखा कि यह बेशर्मी की इंतहा है। Ravish Kumar की BJP से खुंदक बिल्कुल समझ में आती है, लेकिन Nitish Kumar ने अब क्योंकि BJP का दामन थाम लिया है, इसलिए Nitish के प्रति उनका फ्रस्ट्रेशन समझ में आता है। लेकिन हिंदुओं के आराध्य देव प्रभु श्री राम का नाम लेकर करोड़ों करोड़ हिंदुओं की भावनाओं का इस तरीके से क्या मजाक बनाना सही है? क्या इनमें इतना साहस है कि किसी और मजहब के लोगों की भावनाओं का इस तरह से मजाक वो बनाएं? तो इस तरीके से अशोक श्रीवास्तव ने Ravish Kumar को मुंहतोड़ जवाब दिया है। Ravish Kumar सिर्फ इतना ही नहीं बौखलाहट दिखा रहे हैं, बल्कि इसके अलावा मैं आपको ये बता दूं कि दरअसल बाईस जनवरी यानी जब रामलला की प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में भव्य राम मंदिर में हुई, उससे ठीक पहले लगातार जय श्री राम के नारे और उनके भजन जो थे वो गूंज रहे थे और अभी भी लगातार सोशल मीडिया पर अगर, अगर देखेंगे तो जय श्री राम के नारे और साथ ही भजन लगातार बज रहे हैं। लेकिन Ravish Kumar को इससे भी तकलीफ है। Ravish Kumar ने एक पोस्ट किया है और पोस्ट में उनकी मानसिकता साफ तौर पर झलक रही है। हालांकि Ravish Kumar इस पोस्ट के जरिए लोगों की मानसिकता गिराने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन Ravish Kumar की मानसिकता दिख रही है कि वो किस तरीके से ये कह रहे हैं कि स्वाति मिश्रा के भजन राम आए हैं को प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया। ये भजन जनवरी के पहले महीने में काफी बजा है, इसके वीडियो देखें और सुने गए हैं। कह सकते हैं कि जनवरी का सुपरहिट गाना यही था। और इतना ही नहीं, उन्होंने कई जो चैनल है वो गिनाए हैं कि किस तरीके से स्वाति मिश्रा का ये भजन कितने मिलियंस में हिट हुआ है, ये तमाम चीजें वो गिना रहे हैं। लेकिन इसी के साथ वो ये भी गिना रहे हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री के जो कई गाने हैं वो दरअसल इन भजनों से ज्यादा लोग सुन रहे हैं। यानी जो लोग ये भजन सुन रहे हैं उससे कई गुना ज्यादा लोग वो भोजपुरी गाने भी सुन रहे हैं जिसमें कंटेंट अच्छा नहीं है। और Ravish Kumar ये बताने की कोशिश कर रहे हैं इसके जरिए कि लोगों की मानसिकता क्या है। उन्होंने ये लिखा है कि एक समाज को समझने के लिए इसका अध्ययन होना चाहिए। जो समाज भजन के मामले में इतना बारीक स्वाद रखता है वो किस तरह के भोजपुरी गाने सुन रहा है। देखना चाहिए कि राजनीति से उसकी आकांक्षा क्या है, जीवन को भोगने के उसके प्रतीक क्या है और जीवन के बाद मुक्ति का मार्ग क्या है। ये सारे ज्ञान Ravish Kumar जो हैं वो अपने इस पोस्ट के जरिए दे रहे हैं। जब आप पोस्ट पढ़ेंगे तो आप ये समझेंगे कि Ravish Kumar आकर किस तरह की ये बातें कर रहे हैं। लंबा चौड़ा पोस्ट उनकी तरफ से लिखा गया है, लेकिन इस पर भी कई लोगों ने Ravish Kumar को आड़े हाथों लिया है और Ravish Kumar को जवाब देते हुए ये लिखा है कि राम भजन की तुलना इन फूहड़ गानों से करके अपने मानसिक पागलपन का प्रदर्शन Ravish Kumar कर रहे हैं। देश का सबसे नकारा इंसान अगर कोई है तो वो Ravish Kumar है। इस तरीके की बातें भी लोग लिख रहे हैं। जिस तरीके से Ravish Kumar ने राम भजन की तुलना भोजपुरी गाने से करते हुए इस तरीके से लोगों की मानसिकता पर सवाल उठाए हैं, लेकिन आप जो कर रहे हैं जाहिर तौर पर उससे आपकी भी मानसिकता समझ में आती है। तो Ravish Kumar शायद ये इस वजह से भी कर रहे हों क्योंकि उनका यूट्यूब चैनल जाहिर तौर पर इतना ज्यादा लोग उन्हें सुनना पसंद नहीं कर रहे हैं, क्योंकि पत्रकारिता की आड़ में वो जिस तरीके का एजेंडा लेकर काम करते हैं, जिस तरीके से वो भगवान राम पर तंज कसते कसने से नहीं चूकते हैं। अगर Modi का विरोध करना है, अगर BJP का विरोध करना है तो प्रभु श्री राम का भी विरोध करने पर Ravish Kumar उतर आते हैं। और चूंकि बिहार से वो आते हैं तो ऐसे में जब बिहार की सियासत में भूचाल आया तो Ravish Kumar ने भी एक वीडियो बना दिया। लेकिन उस वीडियो में जिस तरह की बातें Ravish Kumar कर रहे हैं, जिस तरीके से ये कह रहे हैं कि दरअसल अब पलटू राम बिहार में आ गया है, जय श्री राम के नारे लगने के बाद ये भी कहा जा रहा है कि बाईस जनवरी से नारे लग रहे थे राम आए हैं, लेकिन अब नारे लग रहे हैं पलटू राम आए हैं। तो इस तरीके की बातें Ravish Kumar कर रहे हैं। हालांकि लोगों ने Ravish Kumar को जवाब दिया है और ये भी कई लोग लिख रहे हैं कि कुंठित मन कुंठित जीवन के प्रचंड प्रतिरूप Ravish Kumar जिस तरीके से विधवा विलाप करने में लगे हैं, Nitish Kumar पर बोलिए किंतु श्री राम पर बोलने का कोई औचित्य नहीं है। अगर आपके स्थान विशेष में इतना बल है तो जरा पीसफुल पे चर्चा करें। तो इस तरीके से भी लोग उन्हें दरअसल टारगेट कर रहे हैं कि अगर आप भगवान श्री राम पर बोल रहे हैं, आप अयोध्या में जो रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई है अगर आप उस पर बोल रहे हैं तो आप दूसरे मजहब पर भी बोलिए, आप वहां पर क्यों नहीं बोल पाते हैं, आप वहां पर सवाल क्यों नहीं उठा पाते हैं। ये लगातार लोग अब Ravish Kumar को कह रहे हैं। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो Nitish Kumar का जो ये फैसला है, जाहिर तौर पर ये india alliance के लिए बहुत बड़ा झटका है, उसमें शामिल राजनीतिक दलों के लिए बहुत बड़ा झटका है। और यही शायद वजह है कि Ravish Kumar जो कि Congress पार्टी के एजेंडे पर काम करने का उन पर लगातार आरोप लगता रहा है, जिस तरीके की पत्रकारिता वो कर रहे हैं और करते रहे हैं, तो ऐसे में अब लोग लगातार ये कह रहे हैं कि आप भगवान राम पर ना बोलें, आपकी अगर कोई दुश्मनी BJP से है, Nitish Kumar से है, तो आप वहां पर सवाल खड़ा कर सकते हैं, लेकिन Nitish Kumar को राम कहना और इस तरीके से बातें करना ये ठीक नहीं है। तमाम तरीके के कमेंट लोग कर रहे हैं, लेकिन फिलहाल बिहार की सियासत की अगर बात कर ली जाए तो मैं आपको ये बता दूं कि बिहार में सत्ता परिवर्तन हो चुका है। Nitish Kumar BJP के साथ बिहार में सरकार बना चुके हैं और उसको लेकर उन्होंने एक पोस्ट भी किया जिसमें Nitish Kumar ने लिखा कि मैं माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी को उनके द्वारा दी गई बधाई और शुभकामना के लिए सारे जो बिहार के रहने वाले लोग हैं उनकी तरफ से आभार जताता हूं, उनके सहयोग के लिए हृदय से धन्यवाद देता हूं। बिहार में एनडीए गठबंधन के साथ नई सरकार का गठन हो चुका है, जनता मालिक है और उनकी सेवा करना हमारा मूल उद्देश्य है। केंद्र और राज्य में एनडीए गठबंधन की सरकार होने से विकास कार्य को गति मिलेगी और राज्यवासियों की बेहतरी होगी। ये उम्मीद जो है वो बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जाहिर की है। तो कुल मिलाकर जिस तरीके से बिहार में Nitish ने BJP के साथ गठबंधन करके वहां की सत्ता पर काबिज Nitish Kumar हुए हैं, उसको लेकर न सिर्फ ये जो फैसला Nitish Kumar का है, तमाम india alliance के नेता बौखलाए हुए हैं, mamata बनर्जी से लेकर Congress पार्टी के कई नेता और यहां तक कि sharad pawar जैसे नेताओं का बयान सामने आया है। तो इसके अलावा तमाम वो लोग भी बौखलाए हुए हैं जो कि इन तमाम राजनीतिक दलों के एजेंडे पर काम करते हैं और सरकार के खिलाफ बोलना उनकी पत्रकारिता में शामिल है। तो जाहिर तौर पर Ravish Kumar उनमें से एक हैं और Ravish Kumar की तरफ से जिस तरीके से पोस्ट किए जा रहे हैं, जिस तरीके से वीडियो बनाकर ये हमला बोला जा रहा है, जिस तरीके की भावनाएं दरअसल Ravish Kumar के जहन में उमड़ रही है, वो तमाम चीजें हमने आपको बताई हैं। लेकिन इसको लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।